नवस्का दोस्तों कैसे हैं आप फिर से हाजिर हैं एक नई वीडियो के साथ और स्वागत हमारे इस यूटूब चैनल पे तो दोस्तों डित प्रस्वी की तरफ से आज दिन भर में केवल एक ही नई नोटिस जारी किया गया है जो इस वीडियो के मादन से फुल अपडेट आपके साथ स्यार करने बाले हैं आप वीडियो को सुरू से लेके आखिर तक जरू से जरू देखिएगा आलोबर इंडिया से और डित प्रस्वी की सभी प्रकार की लेटिस्ट अपडेट सबसे पहले पाने के लिए हमारे इस यूटूब चैनल को जरू से जरू सस्काइब करने तो चलते हैं दोस्तों ठीक है आज का अपने वीडियो स्टार्ट करते हैं देख लें यहाँ पर दोस्तों आज अभी अभी 14 वार एक 2022 को अभी बिल्कुन जारी किया गया DFSB की official website पर एक order यहाँ पर देख लें order जारी किया गया है In view of the prevailing situation of COVID-19 in Delhi NCR COVID-19 की बज़े से Delhi NCR में Competent Authority has decided to postpone a Biometric and Photograph Verification Schedule between 17-1-2022 till 21-21-2022 यहीं 17 तारीक से लेकी 20 जन्वरी के बीच में जो Biometric Verification होना था उसको postpone कर दिया गया है Now it has been decided to hold the Biometric Photographic Verification 28-1-2022 Friday and 31-31-2022 Monday के दिन किया जाएगा तो एक बड़ी ही खबर निकल के आ रही है दोस्तों कि जो 17 और 20 को Verification होना था Biometric उसका याप cancel करके, postpone करके 28-31 जन्वरी के बीच में किया जाएगा यहाँ पूरी Notification देखने किस-किस का है तो Post Code, User Department, Tentative of Candidates, Date and Time Verification तो दोस्तों पहला है 42 बटे 15 जूनियर कमिस्ट के लिए और 5 बटे 17 जूनियर इंजिनियर सिविल के लिए साथी में 48 बटे 15 जूनियर इंजिनियर इलेक्रिकल के लिए इसका User Department है, Delhi Agriculture Marketing Board Tentative Candidate यहाँ पर देखने एक है, इसमें 4 इन में है और इसमें 2 है जिनका और 1 बटे 20 जूनियर इंजिनियर इलेक्रिकल के लिए इसके लिए डेशू और इसके लिए देली अर्बन सेल्टर इंप्रोब्मेंट बोर्ड लेने बाला जिसमें 25 इस्टूडेंट है, और इनका Biometric Verification किया जाएगे, हाँ पर देख ले 28.01.2022 फ्राइडर के दिन, रिपोर्टिंग टाइम है 10 एम फिर आँगे देख ले, 7 बटे 19, 19 बटे 15 जूनियर इंजिनियर के लिए इसमें 56 कंडिडेंट है और इसमें 48, इनका 28.01.2022 को यह होगा, जिनका रिपोर्टिंग टाइम दो पी एम है और 13 बटे 19 का 31.01.2022 मंडे के दिन रिपोर्टिंग टाइम है 10 एम देखलें आप कहां पर होगा यह जो बैरिप्रिकेशन होने जा रहा है कहां पर होगा देखलें क्या क्या रिकॉर्मेंट है, सर्विश बूक, अपॉयमेंट्स ऑफिश, और पॉलिस बैरिप्रिकेशन पोर्ट होना चाहिए, मेटकल रिपोर्ट, गवर्नमेंट आइडी प्रूब, जैसे अधार कार्ट, इलेक्शन कार्ट, डाइविंग लाइसेंस या पास्पोर्ट होन चाहिए, इनको साथ साथ में आपको ले जाना है, ते बहुत जरूरी हैं डाकुमेंट्स जिनको आपको ले जाना है, थैंक्यू दोस्तों